अमेरिकन एंटरप्रेन्योर, सक्सेस मैगजीन के डायरेक्टर, द compound effect के ऑथर और सक्सेस मेंटर darrenhardy से मैंने Life के 2 बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट लेसन सीखे हैं और दूसरा वाला लेसन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वेलकम बैक दोस्तों, 100 डेज कम्युनिकेशन चैलेंज के 32वें दिन में आपका स्वागत है। Life lesson number 1, we don't lack opportunity, we only lack for courage. मतलब हमारे पास अपॉर्चुनिटी की कमी नहीं है, कमी है तो सिर्फ करेज की, हिम्मत की। You know, इसका बहुत बड़ा एग्जाम्पल आप लोगों की ज़िंदगी में देख सकते हो। आई एम श्योर लोग आपसे अक्सर बोलते होंगे कि Life में अपॉर्चुनिटी की कमी है, कहाँ जाएं, क्या करें, कुछ समझ नहीं आ रहा, कौन सा काम करें, कौन सी जॉब करें, कौन सा वर्क करें। बट यू नो व्हाट, ये उनका कंफर्ट जोन होता है और इससे वो लोग बाहर नहीं निकलना चाहते हैं। इसी वजह से उनको अपॉर्चुनिटी दिखती नहीं है और उनको ग्रोथ दिखता नहीं है। बट एक बार अगर आप कंफर्ट जोन से बाहर निकलें और अपने आप को थोड़ा सा अनकंफर्टेबल बनाएं तो आपको अपॉर्चुनिटीज़ दिखने लगेंगी, आपको ग्रोथ दिखने लगेगा, आपको जॉब्स दिखने लगेंगी, आपको करियर में आगे रास्ता दिखने लगेगा। बट आपको सिर्फ इतना करना है कि अपने आप को थोड़ा सा हिम्मत वाला बनाना है, अपने आप को थोड़ा सा करेज वाला बनाना है। आप देखो, आप Life को ऑब्जर्व करो कि कहाँ अपॉर्चुनिटीज़ है, कहाँ मौके हैं। दुनिया में बहुत सारे मौके हैं, दुनिया में बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ हैं, दुनिया में बहुत सारे जॉब्स हैं, हज़ारों जॉब्स हैं, करोड़ों जॉब्स हैं। बट इंसान के अंदर अगर कमी है तो विल की, स्किल की। अगर आपके पास विल है, स्किल है, तो आपको कहीं भी अपॉर्चुनिटी दिखेगी और आप वहाँ से भी अपना कुछ बेस्ट ढूंढ लोगे और अपना कुछ अच्छा निकाल लोगे वहाँ से। तो उसके लिए शर्त यह है कि आपको सबसे पहले स्किलफुल बनना पड़ेगा, आपका विल होना चाहिए और आपके पास करेज होना चाहिए ताकि आप जाएं और अपॉर्चुनिटीज़ को देख सकें। आपको ऑब्जर्वर होना पड़ेगा। Life lesson number 2, you can have all what you want if you just take the advantage of what's already there. मतलब आपके पास सारी चीज़ें हो सकती है जो आप चाहते हो, जो आप हासिल करना चाहते हो। बस आपको सिर्फ उन चीज़ों का इस्तेमाल करना है जो आपके पास पहले से मौजूद है। One of the big difference जो मुझे सक्सेसफुल और अनसक्सेसफुल लोगों में पता चला वो ये है कि सक्सेसफुल लोग अक्सर फिर रिसोर्सेज का पूरा यूटिलाइजेशन करते हैं, अपने रिसोर्सेज का अच्छा इस्तेमाल करते हैं और अपने रिसोर्सेज को पूरा निचोड़ करके इस्तेमाल करते हैं। और वहीं एक मीडियोकर इंसान, एक फेलियर इंसान और एक एवरेज इंसान अपने रिसोर्सेज का अच्छा इस्तेमाल नहीं करता। आपको पता है कि इंसान का दिमाग नेगेटिविटी बायस होता है। हम सबका जो दिमाग होता है वो नेगेटिविटी बायस होता है। नेगेटिविटी बायस का मतलब क्या होता है? यू नो व्हाट, आपके पास हज़ारों अच्छी चीज़ें होंगी, हज़ारों पॉजिटिव चीज़ें होंगी, बट आपका दिमाग उस एक चीज़ पर ही जाएगा जो नेगेटिव हो।
उसी तरह आपके पास दुनिया की सारी चीज़ें मौजूद होंगी, बट आपका दिमाग उस तरफ जाएगा जो चीज़ आपके पास नहीं है। उसको बोलते हैं नेगेटिविटी बायस। मतलब हमारा जो दिमाग है वो कमी की तरफ जाता है। कौन सी चीज़ हमारे पास कमी है, हमारा माइंड वहीं जाएगा। इसलिए सक्सेसफुल इंसान जो होते हैं वो अपने पॉजिटिव रिसोर्सेज का अच्छा इस्तेमाल करते हैं और उसके पास जो भी चीज़ होती है उसका भरपूर इस्तेमाल करते हैं और यूटिलाइजेशन अच्छे से करते हैं। अब यहाँ पे सवाल ये आता है कि आपके पास क्या-क्या रिसोर्सेज है। बहुत सारे लोग बोलेंगे कि मेरे पास रिसोर्सेज नहीं है, मेरे पास इसकी कमी है, उसकी कमी है, फ़लाँ चीज़ की कमी है। मैं आपको बताऊं, आपके पास दुनिया का सबसे ज़बरदस्त और सबसे बेहतरीन रिसोर्स है जिसका कोई मुकाबला नहीं है। आपके पास दुनिया की सबसे बेहतरीन मशीन है, दुनिया की सबसे बेहतरीन सिस्टम है, वो है आपका दिमाग, आपकी बॉडी। आपका दिमाग दुनिया में सबसे ज़्यादा पावरफुल हथियार है, सबसे ज़्यादा पावरफुल मशीन है, जिसकी मदद से आप लाइफ में कुछ भी कर सकते हो, कहीं भी जा सकते हो और कुछ भी गोल को अकॉम्प्लिश कर सकते हो, कोई भी मंजिल को हासिल कर सकते हो। और साथ में आपकी बॉडी भी है। बहुत सारे मीडियोकर लोग अपने दिमाग का अच्छे से इस्तेमाल नहीं करते, थोड़ा सा इस्तेमाल करेंगे छोड़ देंगे। बट आप अपने दिमाग का इस्तेमाल कीजिए, उनको निचोड़िए पूरी तरीके से, उसको यूटिलाइज़ कीजिए। जैसे मैंने आपको बताया कि सक्सेसफुल लोग अपने रिसोर्सेज का अच्छा इस्तेमाल करते हैं। उन लोगों के पास बेस्ट रिसोर्स क्या होता है? उनका दिमाग होता है, उनका Mindset होता है, और वो लोग उसको बहुत अच्छी तरीके से इस्तेमाल करते हैं और वो लोग जानते हैं कि इसका इस्तेमाल कब करना है और कहाँ करना है। सो आप अपने रिसोर्सेज का बेस्ट इस्तेमाल करोगे तो आप वो सारी चीज़ें पा सकते हो जो आपके पास नहीं है। हम लोगों के साथ पता है प्रॉब्लम क्या हो जाती है? हम लोगों के पास अगर कोई मटेरियलिस्टिक चीज़ें होंगी तो हम, हम लोग उसका अच्छे से इस्तेमाल करेंगे। एक छोटा सा एग्जाम्पल, आप अपना कपड़ा धोते हैं साबुन से, आपके पास कोई साबुन है, उसका, उससे आप कपड़ा धोते हैं, तो आप क्या करते हैं, अपने साबुन को आधा इस्तेमाल करके छोड़ देते हैं या फिर थोड़ा सा इस्तेमाल करके छोड़ देते हैं, कोई नया साबुन मंगवाते हैं? ऐसा तो नहीं करते। आप उसका पूरा इस्तेमाल करते हो जब तक कि वो ख़त्म ना हो जाए। तो आप अपने दिमाग का इस्तेमाल क्यों नहीं करते? आपका दिमाग तो इतना पावरफुल है और इतना ज़बरदस्त मशीन है कि आप उसका जितना इस्तेमाल करोगे वो उतना खुलते जाएगा, वो उतना इंटेलिजेंट होते जाएगा और उतना बढ़ता जाएगा। इंसान का दिमाग इज़ लाइक ए स्पंज, एक स्पंज की तरह होता है। आप जितना इस्तेमाल करोगे वो उतना फैलता जाएगा, रबर की तरह होता है। That's all from my side दोस्तों। ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करें ताकि पता चले कि अपने रिसोर्सेज का इस्तेमाल कैसे करना है। और इस जर्नी को सपोर्ट करने के लिए इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए और अपना प्यार देने के लिए थैंक यू सो मच।